ANM बानवे बारह भर्ती में 9 जून को नियुक्ति पत्र वितरण समारोह होने जा रहा है और नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में आप सभी को समय से पहुंचना है। जो समय निर्धारित किया गया है लखनऊ में साढ़े ग्यारह बजे का, तो आप सभी जानते हैं कि लखनऊ में बहनों को थोड़ा और जल्दी पहुंचना होगा। बाकी जिन बहनों को अपने अपने आवंटित ज़िलों में जाना है तो आपको भी एक घंटा दो घंटा पहले ही पहुँच जाना है, ताकि कोई भी आपके डॉक्यूमेंट संबंधी कुछ आपके सवाल हो, कुछ प्रिंट आउट भी आप वहाँ से ले लेंगे। जैसे जो आपको घोषणा पत्र भर करके देना है Joining के समय, ये देखिए कुछ डॉक्यूमेंट जो आपको बाद में देने हैं, लेकिन जब आप जा रहे हैं नियुक्ति पत्र लेने के लिए तो जितनी तैयारियाँ आपकी हो जाए उतना आप कर लेंगे आराम से। और बाकी के जो डॉक्यूमेंट्स ना बन पाए आपके तो वो आप बाद में भी बनवा करके दे सकते हैं। ऐसा नहीं कि डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो हमारे पास तो Joining नहीं होने देंगे, ऐसा नहीं होता है। Joining आपकी हो जाएगी, नियुक्ति पत्र तो आप ले लेंगे, उसमें कोई विशेष डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता नहीं है। हालांकि कुछ ज़िलों की बहनों के द्वारा ये बोला गया है कि उनको कॉल आया था और ये बोला गया है कि आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी लेकर के आएँ। तो उसमें आपको करना वही है कि जो आपके एकेडमिक वाले हैं, यानी जो अभी डॉक्यूमेंट्स आपको बनवाने हैं, जैसे कुछ तो डॉक्यूमेंट्स आपने हो सकता है कि या सारे डॉक्यूमेंट्स हो सकता है आपने पहले बनवा लिए हों, तो पुराने वाले सभी डॉक्यूमेंट्स आपके चल जाएंगे। उसमें सिवाय देखिए एक डॉक्यूमेंट्स को लेकर के थोड़ा सा डाउट है, मेडिकल सर्टिफिकेट को लेकर के, फिटनेस वाले को। बाकी जो शपथ पत्र है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, सभी आपके छः छः महीने कम से कम वैलिड होते ही होते हैं, तो उन्हें आपको दोबारा नहीं बनवाना होगा। अगर आपके जिला ज़िले में अगर आपके सीएमओ कार्यालय से बोला जाता है तभी, नहीं तो आपके पुराने वाले सभी डॉक्यूमेंट्स चल जाएंगे एक्सेप्ट फिटनेस सर्टिफिकेट। मेडिकल के लिए हो सकता है दोबारा से बनवाने के लिए बोलें तो वो तो आपका आपके सीएमओ से या सीएमओ कार्यालय से ही बन जाएगा। पाँच दस मिनट का कार्य है, वो बन जाएगा आपका वहीं से, उसमें आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। अभी केवल और केवल आपका फोकस होना चाहिए कि आप, आप नियुक्ति पत्र लेने के लिए जाएँ, समय से पहुँचें। कुछ बहनें ऐसी भी होंगी जो दूर से आ रही होंगी या फिर आपको दूर का जिला आवंटित होगा, तो आपको हो सकता है कि एक दिन पूर्व में भी, में भी जाना पड़े, तो उसी हिसाब से आप अपनी तैयारी रखें। और जिन बहनों को फ़ोन कॉल या मैसेज ना आया हो, आप बिल्कुल इसको स्पष्ट आप समझ लीजिए, बहुत आसान सी बात है, आपको जाना ही जाना है नियुक्ति पत्र लेने के लिए। कोई ऐसा नियम नहीं है कि फ़ोन कॉल आएगा तभी जाएंगे। नियुक्ति पत्र लेने के लिए आपको जिस नियत तिथि को बुलाया गया है, आप सभी जानते हैं कि आपको कौन सा जिला आवंटित हुआ है, पहले ही आप सभी को ये जानकारी हो चुकी है, तो आपका आपको अपने उस आवंटित ज़िले में, अलॉटेड डिस्ट्रिक्ट में आपको जाना ही जाना है नियुक्ति पत्र लेने के लिए। चाहे आपको फ़ोन कॉल आए या मैसेज आपको आया हो चाहे ना आया हो, आपको जाना ही जाना है। और किसी विषम परिस्थिति में कुछ बहनों के साथ हो सकता है कि इस तरह की कुछ समस्या हो कि वो बिल्कुल भी जाने में असमर्थ हों, आप अपने बिहाफ पर किसी गार्जियन को भेज सकते हैं, लेकिन नियुक्ति पत्र अभ्यर्थी को ही दिया जाता है और ये नियुक्ति पत्र आपको बाद में भी मिल जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है, बशर्ते बहुत ज़्यादा देरी ना उसमें हो।
बाकी कोशिश करें सभी बहनें कि आप जा कर के नियुक्ति पत्र ले लीजिएगा समय पर ही, कल की डेट पे। एक यहाँ पर डाउट आप सभी के और होते हैं, हालांकि इसको लेकर के हम अलग से बात करने वाले थे, लेकिन, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपको बताने का प्रयास करेंगे कि जो आपको वेतन, जो आपकी सैलरी बनेगी वो लगभग लगभग थर्टी टू थाउजेंड के आसपास बनेगी। जो आपका बेसिक है लगभग आपका इक्कीस सात सौ के आसपास है, साढ़े इक्कीस या इक्कीस सात सौ के आसपास है। डीए आप सभी जानते हैं फोर्टी टू परसेंट हो चुका है, कुछ अलावेंसेज होंगे, सब कुछ जोड़ करके आपको लगभग थर्टी टू थाउजेंड के आसपास या फिर इससे भी ऊपर आपको सैलरी मिलेगी। अब उसमें आप सभी जानते हैं कि आगे एनपीएस भी कटवाना होगा, तो देखिए उसमें कितना इन हैंड आपको मिलता है बाद में, लेकिन ओवरऑल जो आपकी सैलरी बनेगी वो हमने आपको बताया है। ये बैनर भी आप सभी ने देख लिया होगा। इसमें अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो सात हज़ार एक सौ बयासी एएनएम बहनों को ही नियुक्ति पत्र वितरित किए जाएंगे, यानी सात सीटें होल्ड की जा रही हैं, जबकि कोर्ट के अनुसार पाँच सीटें होल्ड करना था, लेकिन यहाँ पर सात सीटें होल्ड की जा रही हैं, दो सीटें इसमें और ऐड करके। तो इन बहनों को भी नियुक्ति पत्र मिलेंगे, लेकिन जब वो कोर्ट वाला मैटर फाइनल हो जाएगा, निस्तारित हो जाएगा। और इन सात सीटों में कौन सी बहनें होंगी, अब ये चीज़ें हम कई बार बता चुके हैं, एक बार फिर से यहाँ पर रिपीट कर रहे हैं कि जो ई डब्ल्यू एस की सीटें जोड़ी गई हैं टू सेवेंटी सेवन, ठीक है, जनरल में अनारक्षित कह लीजिए आप, युवा जनरल नहीं कहना चाहिए, अनारक्षित कहना चाहिए, जो किसी के लिए आरक्षित नहीं होती हैं, जिसकी कट ऑफ पचास है, तो इसी में यानी you are में जो लास्ट के सात बहनें होंगी जिनके पचास अंक होंगे, पचास नंबर वाली बहनें सात से भी ज़्यादा होंगी, लेकिन जो बिल्कुल लास्ट कट ऑफ में होंगे, डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से देखा जाता है जब नंबर सेम होते हैं तो, तो बिल्कुल जो लास्ट की बहनें होंगी और जिनके पचास अंक होंगे तो उन्हीं के नियुक्ति पत्र रुकेंगे। और ये जो जानकारी है विभाग की तरफ से संबंधित जिलों को भेज दी गई है। और ये जो है मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में नियुक्ति पत्र वितरण समारोह के लिए मिनट टू मिनट कार्यक्रम यहाँ पर ये दिया गया है। साढ़े ग्यारह बजे मुख्यमंत्री जी का आगमन एवं मंच पर आसन ग्रहण करना, ग्यारह इकतीस से ग्यारह तैंतीस तक पुष्प गुच्छ पौधों के साथ स्वागत, ग्यारह तैंतीस से ग्यारह अड़तीस तक स्वागत भाषण, ग्यारह अड़तीस से ग्यारह पैंतालीस अभिभाषण माननीय उप मुख्यमंत्री जी चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग, ग्यारह पैंतालीस से बारह बजे तक नियुक्ति पत्र वितरण किया जाएगा मुख्यमंत्री जी के कर कमलों द्वारा, बारह से बारह पच्चीस तक आशीर्वचन माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा और बारह पच्चीस से बारह तीस तक प्रमुख सचिव चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा धन्यवाद ज्ञापन। तो कुल मिलाकर के पूरे एक घंटे का कार्यक्रम है। और ये देखिए जो डॉक्यूमेंट्स आपको Joining के लिए आपको चाहिए होंगे, ये आपके संबंधित ज़िले से निर्देश हो मिल जाएगा, वहाँ पे आपको ये नोटिस देखने को मिल जाएगी, वहाँ पर ये लिस्ट वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स लगने हैं। अभी कल जब आप नियुक्ति पत्र लेने जाएंगे उसमें केवल आपको आईडी कार्ड, एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड अगर आपके पास मान लीजिए ना हो तो आप एडमिट कार्ड निकाल लीजिएगा रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर से। उसमें मोबाइल नंबर भी चाहिए होता है, ओटीपी। अगर आपको रोल नंबर याद हो तो ठीक है, अगर याद ना हो तो उस स्थिति में, हालांकि ऐसा तो होना नहीं चाहिए, आप सभी के पास कोई ना कोई तो एडमिट कार्ड होना चाहिए। आईडी कार्ड हो गया, फोटो भी आप सभी रख लीजिएगा, और बाकी जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं एकेडमिक वाले, ANM वाले, ये सब, तो उनकी आप फोटो कॉपी आप ज़रूर रखें। ओरिजिनल देखिए आपके ऊपर आप लेकर जा सकते हैं, हालांकि ओरिजिनल मांगना नहीं चाहिए, ओरिजिनल की आवश्यकता नहीं, केवल नियुक्ति पत्र आपको लेने के लिए जाना है। ज्वाइनिंग तो अभी अभी करनी नहीं तुरंत, आपको ज्वाइनिंग के लिए आपको समय मिलेगा। और जो डॉक्यूमेंट्स आप अभी तुरंत नहीं दे पाएंगे, मतलब ज्वाइनिंग के समय, मान लीजिए कल आपको नियुक्ति पत्र मिल गया और जो संविदा वाली बहनें हैं उनको रिजाइन भी देना होगा तो आप रिजाइन भी दे लीजिएगा। उसके बाद मान लीजिए आप दो दिन, चार दिन, पाँच दिन के बाद आप ज्वाइनिंग के लिए जाते हैं तो आपको उसी समय में सभी डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लेने हैं। लेकिन मान लीजिए अगर कोई डॉक्यूमेंट्स तैयार ना हो पाए उस दौरान भी, तो भी उसके लिए बाद में आपको समय मिलता है डॉक्यूमेंट्स बनवा करके जमा करने के लिए। यानी डॉक्यूमेंट, किसी डॉक्यूमेंट्स की कमी की वजह से आपकी ज्वाइनिंग नहीं रुकेगी। तो कल और केवल और केवल आपको आईडी और एडमिट कार्ड, ये दो डॉक्यूमेंट्स और साथ में फ़ोटो, ये चीज़ें आपको ज़रूर लेकर के जाना है। और फोटोकॉपी भी आप करा लीजिएगा आईडी का और, और एडमिट कार्ड का। हो सकता है फोटोकॉपी जमा भी की जाए तो फोटोकॉपी आप करा लीजिएगा। आपको केवल एक शपथ पत्र देना है जो कि आपको अपने संबंधित तहसील के वकील से बनवाना होगा, और ये शपथ पत्र होगा भारत के संविधान के प्रति निष्ठा का एवं प्रतिज्ञा का। ये देखिए कुछ चीज़ें आपको ऑलरेडी कल वाले वीडियो में बता चुके हैं, उन चीज़ों को यहाँ पर रिपीट नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी जो चीज़ें आवश्यक होंगी, ठीक है। इसके अलावा बाकी सभी आपको घोषणा पत्र के रूप में देना है, और घोषणा पत्र का जो प्रारूप है, जो प्रिंट आउट है, वो आपको वो आपको अपने संबंधित ज़िले से मिल जाएगा, या फिर हो सकता है आपने पहले से प्रिंट आउट निकलवा करके आपने वो लिख लिया हो, बनवा लिया हो, आपने तैयार कर लिया हो डॉक्यूमेंट्स, या कैरेक्टर सर्टिफिकेट हो गया, तो वो सभी आपके पुराने वाले चल जाएंगे, मान्य हो जाएंगे। अगर आपसे दोबारा नहीं मांगा जाता है तो, अगर मांगा जाएगा तो फिर फिर से आप उसको लिख करके दे दीजिएगा दे दीजिएगा बनवा करके, और अगर दोबारा से नहीं मांगा जाता है तो पुराने वाले सभी डॉक्यूमेंट्स आपके चल जाएंगे। सभी अभिलेखों अभिलेखों के मूल जो आपके प्रमाण पत्र हैं, जो सभी मूल अभिलेख हैं, उनकी आपको फोटोकॉपी भी करा लेनी होगी। दो दो तीन तीन कॉपी आप जरूर करा लीजिएगा, ज़्यादा करा लें, कम ना कराएं, ज़्यादा करा लें, क्योंकि फोटोकॉपी आपके जमा होती है और ओरिजिनल आपको वेरीफाई करवाने होते हैं। ज्वाइनिंग के समय भी आपको वेरीफाई करवाना होगा। और सब कुछ पूर्व के दिशा निर्देश के अनुसार ही हो रहा है। ये पिछली बार बलरामपुर ज़िले की तरफ से था, तो इसी तरह से आप अपने ज़िले का देख लीजिएगा, जैसे मेरठ हो, मुजफ्फरनगर हो, गाजीपुर हो, जौनपुर हो, वाराणसी हो, प्रयागराज हो, जो जो भी आपका ज़िला हो, अमरोहा, मुरादाबाद, कोई भी ज़िला हो, तो आप अपने संबंधित ज़िले में देख लीजिएगा कि वहाँ पर किस प्रकार से आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लग रहे हैं। हालांकि सभी ज़िलों में लगभग समान ही डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, जो विभाग की तरफ से निर्देश है उसी के अनुसार। प्रारूप भी हर ज़िले का लगभग सेम ही होगा। और अभी आप बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स बनवाने के, के लिए परेशान मत होइएगा। पहले के अगर आपने बनवा रखे हो तो भी ठीक है, ना बनवाए हो तो भी ठीक है, आपको बाद में बनवाना है। अभी केवल और केवल आपको अपने नियुक्ति पत्र लेने के लिए जाना है, उसकी आप तैयारी कर लीजिए। जो बहनें नज़दीकी होंगी कल सुबह निकलेंगी जल्दी, जो बहनें दूर की होंगी उनको हो सकता है कि आज आज एक दिन पहले निकलना पड़े।
और इनके बारे में ऑलरेडी जो है कल वाले वीडियो में बता चुके हैं, अगर आप एक बार फिर से देख लीजिए ध्यान से। ये सभी कुछ जो आपके एकेडमिक वाले हो गए, दसवीं के, बारहवीं के, ANM के फोटो हो गया, आपका आईडी कार्ड आपका हो गया, पैन कार्ड हो गया, ये सभी हो गए। इसके अलावा देखेंगे यहाँ पर लिखा है यूपी ट्रिपल सी वाला एडमिट कार्ड भी, शैक्षिक योग्यता ये सभी हो गया, स्वास्थ्य प्रमाण पत्र हो गया, आपके जो संस्थान जहाँ से आपने अपना कोर्स किया हुआ है वहाँ से आपको चरित्र प्रमाण पत्र मिला होगा फोटोयुक्त, वो भी आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा दो राजपत्रित अलग अलग राजपत्रित अधिकारियों से भी आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाना है। इसके अलावा राज्य अथवा केंद्रीय सेवा से निष्कासित न होने का स्वघोषणा पत्र, आपसे संबंधित कोई विवाद नहीं है न्यायालय में, इसका भी एक घोषणा पत्र देना होगा। हालांकि यहाँ पे लिखा है शपथ पत्र, तो शपथ पत्र का मतलब हो गया जो आपको अपने तहसील से बनवाना होगा, और घोषणा पत्र आपको जो एक प्रारूप मिलेगा उसी को भर करके देना होगा। इसी तरह से जो विवाहित बहनें होंगी उनको एक ये भी देना है कि आपके एक से अधिक जीवित पति या फिर आपके पति, उनके एक से अधिक जीवित पत्नियां नहीं है, इस प्रकार से वो लिख करके देना होता है। सभी मूल अभिलेख और उनकी फोटोकॉपी, दो दो तीन तीन चार चार फोटोकॉपी आप जरूर करवा लेंगे जब आप ज्वाइनिंग के लिए जाएंगे। संविदा वाली बहनें अपना आप रिजाइन दे लीजिएगा कल के बाद या कल किसी भी समय आप दे लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर एक आपके सवाल और हैं कि डॉक्यूमेंट जो है पिता का या फिर पति का, तो जो जैसे पहले मान लीजिए आपकी शादी नहीं हुई थी, अब आपकी शादी हो चुकी है, तो जब शादी हो गई हो तो आपके कुछ डॉक्यूमेंट्स आपके हस्बैंड साइड के बन गए होंगे, आधार कार्ड जैसे कुछ हो गया, या फिर जो अब आगे आप डॉक्यूमेंट्स बनवाएंगे तो वो आप अपने पति के नाम वाला ही बनवाएंगे, पति के नाम का। और जो अविवाहित बहनें हैं तो आपको आपके पिता का नाम का चल जाएगा। और बाकी जो पूर्व में डॉक्यूमेंट्स मान लीजिए आप पहले आप विवाहित नहीं थी, पहले वाले डॉक्यूमेंट्स आपके पिता के नाम का है, अब आप अपने पति का नाम का बनवाते हैं, शादी आपकी हो गई है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। तो एक बार फिर से यहाँ पर आपको कॉल या मैसेज आया हो चाहे ना आया हो, कल आपको नियुक्ति पत्र लेने के लिए जाना ही जाना है। आपको अपने शपथ पत्र में क्या लिखवाना है ये भी आपको फॉर्मेट मिल जाएगा आपके अपने ज़िले से, आप यहाँ पर भी देख लीजिए। कल भी हमने कुछ ज़िलों के फॉर्मेट आपको दिखाए थे। इसी तरह से चरित्र प्रमाण पत्र, स्वघोषणा पत्र, प्रमाण पत्र विवाहित बहनों के लिए एक ये भी फॉर्मेट है, तो आप अपने संबंधित ज़िले से देख लीजिएगा फॉर्मेट, या आपने अगर पहले का बनवा लिया हो तो वो आपका मान्य हो जाना है। बाकी जैसा आपको दिशा निर्देश मिले। जब आप नियुक्ति पत्र लेने के लिए जाएँ तो आप एक घंटा दो घंटा आप समय से पहले पहुँचे, साढ़े ग्यारह बजे का समय है तो आप साढ़े नौ बजे तक दस बजे तक लेट से लेट मैं कह रहा हूँ, बाकी जितना आप जल्दी पहुँच पाए उतना अच्छा है। एक घंटा दो घंटा आपको वहाँ पे जा करके आपको सारी जानकारी ही आपको वहाँ पे लेनी है कि किस प्रकार से आके कौन से डॉक्यूमेंट्स लेने हैं, कुछ तैयारी भी आपकी हो जाएगी और कुछ जो आपको चीज़ें समझ में नहीं आ पा रही वो चीज़ें भी आपको बिल्कुल स्पष्ट हो जाएंगी। ये फिटनेस वाला हो गया, एक ये भी फॉर्मेट है कैरेक्टर सर्टिफिकेट का। जो संविदा कर्मी बहनें हैं, आपको अगर रिजाइन देना होगा तो मान लीजिए आपका कोई दूर का जिला है जहाँ पे आप संविदा कार्यरत हैं, तो अभी आप तुरंत नहीं दे पा रहे हैं, यहाँ पे जा नहीं पा रहे, तो आप कुछ व्यवस्था ऐसी भी होती है कि आप मेल पर भी आप उनको भेज सकते हैं अपना रिजाइन लेटर, ठीक है। तो आप बात कर लीजिएगा अपने वहाँ पे अपने सीनियर से। बाकी जिन बहनों को बहनों को फ़ोन कॉल आ गया है तो लगभग उनको नौ बजे के आसपास बुलाया जा रहा है।
और देखिए जिन सात सीटों को होल्ड किया जा रहा है उन पर किसी भी कैटेगरी की बहनें हो सकती हैं। जिनका सिलेक्शन यूआर में हुआ है, यूआर की मेरिट में आने पर हुआ है, 277 सीटें जो ईडब्ल्यूएस वाली यूआर में जुड़ी हैं उन उन सीटों पर जिनको नियुक्ति मिली है किसी भी कैटेगरी की हो सकती है। यहाँ पर हम ये नहीं कह सकते कि इस कैटेगरी की, हालांकि सिलेक्शन उनका यूआर में ही हुआ है। जो जिला आपको आवंटित हुआ है वहीं से आपके सारे डॉक्यूमेंट्स बन जाएंगे, आप वहीं से बनवा लीजिएगा। पिता या फिर पति के नाम का वो भी हमने आपको बता दिया। इसके अलावा भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट करके जरूर पूछिएगा। कुछ डाउट्स हमने कल वाले वीडियो में क्लियर कर दिया था, कुछ डाउट्स आज वाले वीडियो में क्लियर हो चुका होगा आप सभी को। अगर आपने वीडियो कंप्लीट सुना होगा तो कोई भी पॉइंट आपसे स्किप नहीं हुआ होगा। आप सभी बहनों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।